नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने एक देखा था कि कैपेसिटर कैसे चार्ज होता है, कैसे डिस्चार्ज होता है। तो दोस्तों, उसको और इजी कैसे हम दिखा सकते हैं, आपको भी समझ में आएगा, काफ़ी इजी है। तो उसको बनाने के लिए हमें चार पिन चाहिए, थंब पिन जिसको बोलते हैं, और काफ़ी इजी तरीके से मैं आपको दिखाऊंगा। एक एलईडी ले लीजिए कोई भी, एक कैपेसिटर ले लीजिए, चार सत्तर का मैंने यूएफ का मैंने कैपेसिटर ले रखा है। एक नाइन वोल्ट की बैटरी ले लीजिए, एक कैप ले लीजिए। बस हमें इतना ही सामान चाहिए इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, या फिर आप खुद को समझने के लिए भी आपको ये प्रोजेक्ट आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमें कुछ नहीं करना है, हमें जो बैटरी की कैप है उसको आगे से छीलना है और हमारी जो थंब पिन है उसके ऊपर उसको लगाना है अलग-अलग। दोस्तों, ये प्रोजेक्ट बनाने से पहले आपको ध्यान रखना है कि जो प्लस और माइनस है उसका आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि रेड वाला होता है प्लस होता है और माइनस वाला ब्लैक वाला माइनस वाला होता है। तो थंब पिन पे हम इसको यूँ गोल गोल लपेट देंगे। ध्यान रहे दोस्तों, जो थंब पिन है वो जंग खाई हुई नहीं होनी चाहिए, एकदम साफ और क्लीन होनी चाहिए, ताकि हमारी सप्लाई है वो इजीली थंब पिन के थ्रू हमें मिल सके। आप थर्माकोल पे या किसी भी गत्ते पे इसको लगा दीजिए। देखिए दोस्तों, यह आधा काम हमारा हो चुका है। जैसे हम इसको बैटरी पे कनेक्ट करेंगे तो प्लस माइनस है हमारे थंब पिन पे आ जाएगा, और दूसरी तरफ हमारे पास जो एलईडी है उस पे हमें थंब पिन लगानी है। सेम वही है, इसमें जो एलईडी होती है उसका जो प्लस सिरा होता है, यानी कि जो बड़ा वाला सिरा होता है प्लस होता है, और जो छोटा वाला होता है वो माइनस होता है। तो दोस्तों, मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि प्लस और माइनस का हमें ख़ास तौर पे ध्यान रखना है, क्योंकि हमारा जो कैपेसिटर होता है उस पर भी प्लस और माइनस होता है, हमारी जो एलईडी है उस पर भी प्लस माइनस होती है, और हमारा जो कैपेसिटर है उस पर भी प्लस माइनस होते हैं। तो हमें प्लस और माइनस का ध्यान रखना है। आप लिख लीजिएगा, जैसे हमारी एलईडी है तो उसमें प्लस वाला सिरा और माइनस वाला सिरा आपको पता होना चाहिए, और कैपेसिटर पे तो लिखा हुआ आता है। देखिए दोस्तों, ये प्लस और माइनस वाले हमने थंब पिन इस पर अटैच कर दिए हैं। अब हमें कुछ ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा सा इसको मैं पास में रख लेता हूँ क्योंकि काफ़ी दूर हो जाएगा। जो मेरा कैपेसिटर है उसकी पिनें काफ़ी छोटी है। अब देखिए दोस्तों, आपको इसके अंदर आपको पहले दिखा देता हूँ मैं, जो ब्लैक वाला है वो प्लस सॉरी माइनस और रेड वाला प्लस है, और ठीक उसी तरह एलईडी हमारी जो है बड़ी वाली जो लेग है वो प्लस है और छोटी वाली माइनस है।
अब इसी चीज़ का हमको ध्यान रखना है। और जो हमारा कैपेसिटर है, आप उस पर देखेंगे कि एक तरफ माइनस है होता है, एक तरफ प्लस होता है। जो बड़े वाली लेग होती है वो प्लस की होती है, छोटी वाली माइनस की होती है। और कैपेसिटर पे भी लिखा होता है माइनस, हमें उसको चार्ज करना है सिर्फ, यानी कि माइनस वाले टिप को माइनस पे, प्लस वाले प्लस को टिप को प्लस पे, और सेम उसी एलईडी को हमें उस पर टच करना है। देखिए एलईडी हमारी हल्की सी ग्लो कर रही है, यानी कि जो ग्लो कर रही है हमारे कैपेसिटर में जो चार्ज है उसी की वजह से कर रही है। हम फिर इसको चार्ज करते हैं, माइनस को माइनस पे टच करते हैं, प्लस को प्लस पे टच करते हैं। अब हमारा चार्ज हो चुका है, हम इसको देखेंगे चार्ज हुआ है नहीं हुआ है, डिस्चार्ज करके देखते हैं। और एलईडी के प्लस देखिए दोस्तों, एलईडी के जो प्लस है वो कैपेसिटर के प्लस से मैच करना चाहिए और माइनस और प्लस दोनों आपस में मैच करने चाहिए, तभी हमारा प्रोजेक्ट वर्क करेगा। तो दोस्तों आपने देखा हमारा जो कैपेसिटर है वो कैसे चार्ज हुआ और कैसे डिस्चार्ज हुआ। अब हम सेम प्रोजेक्ट ये दूसरी जो एलईडी है एट एम एम की, उस पर हम करके देखते हैं। देखिए दोस्तों, इस पर थंब पिन तो थोड़ा मुश्किल लग रहा है लगाना, हम इसको ऐसे ही करके देखते हैं ताकि हमें पता चल सके कि हमारा जो कैपेसिटर है वो चार्ज हो रहा है और चार्ज होने के बाद डिस्चार्ज हो रहा है। हल्का सा आप टच करते ही चार्ज हो जाएगा। और ये एलईडी है, उसके प्लस को कैपेसिटर के प्लस से और माइनस को माइनस, यानी कि बड़ी वाली वायर को बड़ी वाली वायर से। देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छी ग्लो इसमें कर रहा है, यानी कि जो बड़ी वाली लेग है एलईडी की वो कैपेसिटर की बड़ी वाली लेग से, और छोटी वाली लेग है कैपेसिटर की वो एलईडी की छोटी वाली कैप से। देखिए दोस्तों इस तरीके से चार्ज हो रहा है और एलईडी पे टच करते ही ये डिस्चार्ज हो रहा है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि पिनें चेंज नहीं होनी चाहिए। पिनें अगर चेंज हो गई, प्लस को माइनस से और माइनस को प्लस से कर दिया तो ये काम नहीं करेगा। तो देखिए दोस्तों ये काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट बन चुका है। देखिए दोस्तों जो हमारा कैपेसिटर होता है उस पर भी प्लस और माइनस लिखा हुआ होता है, बड़ा वाला हिस्सा प्लस, छोटा वाला हिस्सा माइनस। तो आपको ये नॉलेज होनी चाहिए प्लस और माइनस कैसे वर्क करता है। अब देखिए दोस्तों इस पर भी प्लस माइनस, रेड वाला प्लस और ये माइनस, ये आपस में ही मैच करनी चाहिए, टच करनी चाहिए, तभी हमारा प्रोजेक्ट काम करेगा। और उसी तरह हमारी एलईडी होती है वो भी वैसे ही काम करती है प्लस और माइनस पे। ये देखिए दोस्तों माइनस को माइनस से मैंने ड्रॉ कर दिया है और प्लस को प्लस से मैंने ड्रॉ कर दिया है।
ये तभी काम करेगा जब हमारे जो कैपेसिटर है वो प्लस वाली प्रोब प्लस पे और माइनस वाली प्रोब माइनस पे टच करेगी। और ये हमारे एल ई डी है उसमें भी सेम वही होता है, जो बड़ी वाली प्रोब होती है वो प्लस की और छोटी वाली माइनस की होती है। ठीक है दोस्तों तो दोस्तों कैसा लगा मेरा प्रोजेक्ट प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।